So hello friends, welcome to GATE ACADEMY again. देखिए अभी हम क्या देख रहे थे कि जो हमारा सीरीज चल रहा था MECHANICAL ENGINEERING के लिए RRB JE का जो सीरीज चल रहा था वो हम देख रहे थे, ठीक है। ध्यान से ध्यान रखिएगा, फ्यू डे बैक हम इसको स्टार्ट किए हुए थे, but because of some issues ये कुछ दिन ये वीडियो नहीं आ पाया था आपके लिए, बट हम इसको क्या करेंगे, आज से हम इसको कंटिन्यू करने वाले हैं। ये जो है ये पार्ट सिक्स है, जिसको एपिसोड सिक्स हम बोलेंगे। अब इसमें मैंने वही क्वेश्चंस आपको डाले हुए हैं जो आपको डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अगर आप ये सीरीज देखोगे तो यकीन मानिए टेक्निकल में आपको कुछ भी और देखने का जरूरत नहीं है, बस ये सीरीज करके चले जाइए दोस्त। आपको टेक्निकल में जो है हंड्रेड आउट ऑफ मैं नाइन्टी परसेंट गारंटी देता हूं कि क्वेश्चन जो होता है डायरेक्ट यहां से हाईजेक होने वाले हैं, क्योंकि ये जो भी मैं यहां से क्वेश्चंस कराऊंगा वो एक, अ, अगर मैं बोलूं तो प्योर रिसर्च एनालिसिस के अकॉर्डिंग मेरा दस साल का एक्सपीरियंस को मैंने इसमें डाला है और कैसे क्वेश्चन आए हुए थे उसको और उसके अकॉर्डिंग कैसे कैसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को क्या है इसमें मैंने आपको सॉल्व कराया है। पहला क्वेश्चन देखिए, सिस्टम से कुछ हो ना हो सिस्टम से आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है। System is said to be in a thermodynamic equilibrium. अब ध्यान से सुनना, सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो सिस्टम तीन टाइप के होते हैं। ध्यान से सुनो, सिस्टम जो है यहां से क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे। जो ओपन सिस्टम है आपका, ये जो क्लोज्ड सिस्टम है, और देन क्या है आपका open system, close system, then isolated system. ये जो तीनों सिस्टम है यहां से आपके क्वेश्चन जो है जरूर देखने को मिलेंगे। ओपन सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो ओपन सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, what we can say the open system, fixed, और इसको हम क्या बोलते हैं फिक्स्ड सिस्टम, और ओपन सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं फिक्स्ड सिस्टम, सॉरी, और सिस्टम यहां पे हम लोग ने डिफाइन करना चाहता सिस्टम। सिस्टम तीन टाइप के होता है, open system, closed system and isolated system. Open system की अगर मैं बात करूं तो ओपन सिस्टम को मैं कैसे डिफाइन कर सकता हूं, क्या ये ओपन सिस्टम ऐसा कुछ होता है क्या?
ओपन सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो क्या मैं ओपन सिस्टम को ये लिख सकता हूं क्या कि it is a control volume system. Control volume, ये सब चीज को पहले ध्यान रखो, कंट्रोल वॉल्यूम सिस्टम। और ओपन सिस्टम में क्या होता है, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में mass as well as energy दोनों का इंटरेक्शन होगा सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में। मास का भी इंटरेक्शन होगा और किसका होगा, एनर्जी का भी इंटरेक्शन होगा, किसमें, सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में। नाउ दी क्लोज्ड सिस्टम, अगर मैं क्लोज्ड सिस्टम की बात करूं तो क्लोज्ड सिस्टम में क्या होता है, it is a quantity of matter, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, quantity of matter, this is a quantity of matter. और इसको हम क्या डिफाइन कर सकते हैं, which have only mass, which have only energy interaction takes place but mass interaction cannot takes place between the surrounding. ये शॉर्ट नोट्स है, इसको ध्यान रखो। Then the second thing is isolated system. अभी आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है, आइसोलेटेड सिस्टम में क्या होता है, इसमें ना ही मास का और ना ही एनर्जी का इंटरेक्शन होगा, कहां पर, सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में। इसमें ना तो मास का और ना ही एनर्जी का इंटरेक्शन होगा बिटवीन सिस्टम एंड सराउंडिंग, इसको ध्यान रखोगे। सिस्टम क्या होता है, क्वांटिटी ऑफ मैटर, इसका डेफिनेशन अगर मैं बोलूं तो सिस्टम क्या होता है, क्वांटिटी ऑफ मैटर और region in space in which, quantity of matter region in space in which object we can consider to find out its property और इट्स कैरेक्टरिस्टिक। मतलब किसी ऑब्जेक्ट को हम फाइंड आउट करते हैं उसकी प्रॉपर्टी और उसके कैरेक्टरिस्टिक को फाइंड आउट करने के लिए, तो ये हमारा सिस्टम होता है। सिस्टम, अब देखिए ये तो हो गया, इसमें क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि ओपन सिस्टम क्या होता है, तो हमको पता चल गया कि ओपन सिस्टम क्या होता है, मास का भी इंटरेक्शन होगा और क्या हो जाएगा, एनर्जी का भी इंटरेक्शन होगा, ये हमको चीजें समझ में आ गए। उसके बाद हम क्या देखते हैं, देखो ओपन सिस्टम में हमको ये चीजें क्लियर हो गया, मास का भी इंटरेक्शन होगा और किसका इंटरेक्शन होगा, एनर्जी का। बट क्लोज सिस्टम की अगर मैं बात कर रहा हूं तो क्लोज सिस्टम में क्या है, मास का इंटरेक्शन नहीं होगा बट एनर्जी का इंटरेक्शन क्या होगा, होगा between system and surrounding. But now in isolated system, अब क्या हो जाएगा, आइसोलेटेड सिस्टम। अगर मैं आइसोलेटेड सिस्टम की बात करूं तो ना ही इसमें मास का इंटरेक्शन होगा और ना ही क्या हो जाएगा, एनर्जी का इंटरेक्शन होगा बिटवीन सिस्टम एंड सराउंडिंग। तब मैं देखता हूं अगर मैं इस सिस्टम को डिफाइन करूं, इस system is said to be a thermodynamic equilibrium if the system is, if the system is, अब देखो ये तो मैंने आपको बताया क्या सिस्टम के बारे में। अब यहाँ पे दूसरा चीज यहाँ पे क्वेश्चन है thermodynamic equilibrium. So what is the meaning of thermodynamic equilibrium? Thermodynamic equilibrium की अगर मैं बात करूँ तो सिस्टम जो है मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में अगर हो, केमिकल इक्विलिब्रियम में हो, and last one thermal equilibrium में हो, थर्मल इक्विलिब्रियम में हो, तो अगर सिस्टम इस तीनों इक्विलिब्रियम को फॉलो करता है, you mean to से कोई सिस्टम जो है वो क्या है, थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में है। बट अगर इन तीनों में से कोई भी एक को फॉलो नहीं करेगा तो सिस्टम जो है क्या है, थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में नहीं होगा। अब यहाँ पे ध्यान रखेंगे, मैकेनिकल इक्विलिब्रियम की अगर मैं बात करूँ, देखिए मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में क्या होता है, एक ही क्वेश्चन में दस कॉन्सेप्ट। मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में क्या होता है, सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में जो फोर्स अप्लाई करेगा वो क्या होगा, सेम होगा। सेकंड, केमिकल इक्विलिब्रियम क्या होगा, रिएक्शन, मतलब कोई अगर प्रोसेस हो रहा है, प्रोसेस होने के बाद भी जो अगर वाटर है, वाटर में अगर हम कोई प्रोसेस करें तो वाटर वाटर ही रहना चाहिए, उसे केमिकल कंपोजिशन में क्या होता है, चेंजेस नहीं होना चाहिए। थर्ड वन, ये क्या हो गया हमारा mechanical equilibrium, mechanical equilibrium, chemical equilibrium, and third one क्या है हमारा थर्मल इक्विलिब्रियम। तो जो थर्मल इक्विलिब्रियम है उसमें हम क्या देखते हैं कि थर्मल इक्विलिब्रियम क्या बोलता है कि अगर सिस्टम एंड सराउंडिंग का टेम्परेचर सेम हो जाए तो सिस्टम क्या है, थर्मल इक्विलिब्रियम है। तो यहाँ पर आप कंफ्यूजन नहीं होंगे thermal equilibrium and thermodynamic equilibrium में। इस चीज को क्या करना है आपको ध्यान रखना है, थर्मल इक्विलिब्रियम में और थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में आपको कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना है। इसमें आपको ये जो थर्मो, थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम है ये तीनों को फॉलो करना चाहिए। लेकिन अगर हमको क्वेश्चन पूछा थर्मल इक्विलिब्रियम तब क्या होगा, ओनली सिस्टम का टेम्परेचर इक्वल टू क्या होना चाहिए, सराउंडिंग का टेम्परेचर, दैट्स ऑल। ठीक है, तो अगर थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम की बात करें तो केमिकल इक्विलिब्रियम तो होगा नहीं, क्या हो जाएगा, thermal, chemical and mechanical equilibrium. Mechanical equilibrium ये भी नहीं होगा, थर्मल इक्विलिब्रियम क्या है ये भी नहीं होगा। तो क्या होगा, maximum thermal equilibrium, chemical equilibrium, mechanical equilibrium, ये तीनों क्या हो जाएगा, इक्विलिब्रियम होगा। इसको हम लोग को क्या करना है, ध्यान रखना है। Now the next one, control volume. Control volume in a thermodynamic system refer to, control volume in a thermodynamic system refer to, क्या रिफर करेगा कंट्रोल वॉल्यूम? मैंने आपको बताया था क्या, कंट्रोल वॉल्यूम मतलब ओपन सिस्टम मतलब कंट्रोल वॉल्यूम, इसको ध्यान रखेंगे। ओपन सिस्टम मतलब क्या हो जाएगा ये कंट्रोल वॉल्यूम।
And closed system means, open system means control volume and closed system means quantity of matter. Matter मतलब इसमें मास का इंटरेक्शन होता है क्या सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में? नहीं होता है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोज सिस्टम को फिक्स्ड मास सिस्टम। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? फिक्स्ड मास सिस्टम। इसको हमको क्या करना है, ध्यान रखना है। तो <clears throat> specific mass control volume means specific mass in fluid गलत, mass that moves across the boundary wrong answer, fixed region in space, C for Chennai will be the correct answer, transfer of energy across the boundary will be the wrong answer. तो आंसर क्या हो जाएगा, C for Chennai will be the correct answer इस क्वेश्चन के लिए। इससे हम ये सब जो क्वेश्चन है RRB JE में प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं और ये जितने भी कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूं यहाँ पे इसको आपको ध्यान रखना है। हो सके तो उसको कॉपी पे नोट डाउन कीजिए। मैंने पहले ही बोला है कि अगर सीरीज ज्वाइन करो, रोज करो, रोज ये सीरीज के क्वेश्चंस आएंगे, इतना कर लेते हो तो आपको दूसरा कुछ भी चीज पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। So now the next question. Question is diesel cycle consist of following four processes. Diesel cycle consists of the following four processes: two isothermal, two isentropic and two constant volume, two isentropic and one constant volume, two isentropic and one constant volume. देखिए अगर हम एयर स्टैंडर्ड साइकिल की बात करें तो हमने अपने टेक्निकल में पढ़ा है, पहला साइकिल की अगर मैं बात करूं वो होता है ऑटो साइकिल। ऑटो साइकिल, ये ऑटो साइकिल क्या होता है? अगर मैं इसमें PV and TS diagram plot करूं, PV and TS diagram if I will plot, then Otto cycle को हम ऐसे डिनोट करते हैं, ये 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4 and 4 to 1, Otto cycle. Now the second one is diesel cycle. What about diesel cycle? 1 2 3 4, मतलब 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 1. Means this is a, suppose this is a PV diagram, then 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4. ये क्या होता है हमारा डीजल साइकिल। अब इस दोनों साइकिल में देखिए ना, the another cycle is a, third one is a what? Dual cycle. Dual cycle, Dual cycle. This is a dual cycle and these are the processes 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4 and 4 to 5. 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, 5 to 1. Now next one. अब इसमें अगर मैं बात करूं कि प्रोसेसेस को कौन कौन से प्रोसेस को फॉलो कर रहा है, देखिए ये कौन कौन से प्रोसेसेस को फॉलो कर रहा है। First process is a 2 to 3 is a constant volume process, this one is a constant volume process and this two is a isentropic process, or it may be called as reversible adiabatic process, reversible adiabatic process. Now the second one, 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4. This is a diesel cycle. First one is a constant pressure cycle, second one is a constant volume cycle. उसके बाद ये जो दोनों हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, isentropic process, isentropic process. Now this is called as the constant volume process, this is a constant pressure process and this is a constant volume process, and this two will isentropic process, these two will isentropic process, and this is a PV plot. Now if question will ask about diesel cycle, तो डीजल साइकिल ये है क्या, तो डीजल साइकिल क्या बोलता है, one constant pressure, constant pressure process को ही हम यहां पर मैं लिख देता हूं, इसको ध्यान रखिएगा। कांस्टेंट प्रेशर को हम क्या बोलते हैं, isobaric process. Constant volume process को हम लोग क्या बोलते हैं, isochoric process, isochoric process. So if I will answer this question, so diesel cycle consists of two isentropic and two isentropic and two isothermal, wrong answer. Two isentropic and two constant volume process. देखो अब कांस्टेंट वॉल्यूम तो इसमें ये है, सॉरी कांस्टेंट वॉल्यूम तो इसमें ये है, तो ये क्या होगा, ड्यूल ऑटो साइकिल, तो ये भी रॉन्ग आंसर हो गया। Two isentropic, one constant volume, one constant pressure, तो C will be the correct answer. D, two isentropic and two constant pressure, ये कौन सा है, two isentropic and two constant pressure, ये ब्रेटॉन साइकिल बोलते हैं इसको, इसको ध्यान रखिएगा। ये क्या होता है, Brayton cycle.
So इसका आंसर क्या हो जाएगा? C for Chennai will be the correct answer for this question. Now the next question, internal energy of a perfect gas depend on. अब ध्यान से सुनेंगे, इंटरनल एनर्जी जो होगा, एनर्जी, ठीक है, जिसको चेंज इन अगर इंटरनल एनर्जी की बात करूँ तो डी यू। अब यहाँ पे दो तीन टर्म लिख रहा हूँ, इसको आप ध्यान रखेंगे। Internal energy is a function of temperature, enthalpy is also function of temperature, and entropy is a function of heat. Entropy is a function of heat. यहां पर मैंने क्या बोला, एंथैल्पी को मैंने क्या बोला, टेम्परेचर के इक्विवेलेंट बताया। एंट्रोपी को मैंने किसके इक्विवेलेंट बताया आपको, हीट के इक्विवेलेंट बताया। एंड इंटरनल एनर्जी को मैंने किसके, ओनली टेम्परेचर, ओनली, सिर्फ ओनली टेम्परेचर, बट एंट्रोपी क्या होगा, हीट। आपको क्वेश्चन आएगा, इस कॉन्सेप्ट को ध्यान रखेंगे। इंटरनल एनर्जी पूछेगा, टेम्परेचर दिखेगा, मारना है। यहाँ पर क्या बोला है हम लोग को, इंटरनल एनर्जी। यहाँ पर हमको क्या दिख रहा है, डी फॉर दिल्ली, तो यहाँ पर टेम्परेचर। Now enthalpy क्या है, टेम्परेचर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, temperature will be the correct answer. अगर यहीं पे हमको एंट्रोपी पूछा रहता तो क्या हो जाता है यहाँ पे, heat will be the correct answer, heat will be the correct answer. Now the next one, in a polytropic process if the value of n is equal to 1 then the process will be, देखो PV to the power K equal to C, ये क्या है हमारा इक्वेशंस। अब यहां पर क्या है, यहां पर क्या है, बहुत सारे चीजें क्या है चेंज होगा। जैसे अगर पहले कंडीशन में मैं if I will put it K equal to 1 then PV is equal to क्या हो जाएगा, C। इसको, इसको क्या बोल सकता हूं मैं, isothermal process, isothermal process. Now the second one, if K equal to N then PV to the power N is equal to what, C। तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, polytropic process, polytropic processes. Then third one is, one is K is equal to 1, P is equal to isothermal process, K is equal to N and PV to the power N is equal to is called as the polytropic process. Third one, if K equal to gamma, then PV to the power gamma is equal to C. So इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, adiabatic process. This is called as adiabatic process.
Adiabatic process. So if question will ask n equal to 1 in a polytropic process, n equal to 1, तब हम क्या लिख सकते हैं इसमें, n equal to 1 अगर पुट कर दे तो P is equal to constant, then this process is called as the isothermal process. Isothermal process will be the correct answer. Now the next one, which, which of the following state that the volume of gas is the inversely proportional to the pressure of gases? Which one of the following state that the volume of the gas is inversely proportional to the pressure of the gases? Volume of the gases is inversely proportional to the pressure. यही होगा। अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करूं तो PV is equal to क्या मैं C लिख सकता हूं, कांस्टेंट। देखिए अगर PV to the power C ये है, इसको हम लोग बोलते हैं Boyle's law, and volume is directly proportional to if temperature, then it is called as what? इसको हम लोग बोलते हैं चार्ल्स लॉ। अगर pressure is directly proportional to temperature हो जाए तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Gay-Lussac law, Gay-Lussac law. And Avogadro is a volume is directly proportional to n, volume is directly proportional to n. So now the question will be, the answer will be what? ये क्वेश्चन यही पूछा है, ये क्या होता है, बॉयल्स लॉ। क्वेश्चन अगर volume is directly proportional to temperature, अब यहां पर क्या बोलेगा आपको, वॉल्यूम प्रेशर will constant, इसमें क्या होता है आपका वॉल्यूम will constant. तो ये, ये इतने ही लॉज हैं, ये यही लॉ है, इसी को आपको क्या करना है, रीड करना है। ये very important question for exam point of view, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Now the next one, blank is not a property of the system. System की दो प्रॉपर्टी होती है, सिस्टम की हमेशा दो प्रॉपर्टी होगी, इसको आप लोगों ने पढ़ा होगा। System have two property, intensive, next one is extensive, then next property is intensive. Intensive, यही दो प्रॉपर्टी है। First property is extensive, extensive and second is intensive. Intensive, sorry, extensive means जो मास एंड सिस्टम के साइज दोनों पे क्या करता है, डिपेंड करता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, extensive property. And intensive property, property which does not depend on mass and size, जो मास और साइज दोनों पे डिपेंड नहीं करता उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटेंसिव प्रॉपर्टी। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, intensive property. Second one, extensive property, intensive property. Now the second one, intensive property, example of intensive property, volume, what, energy. इसमें क्या हो जाएगा, इसमें एंथैल्पी भी है, एंट्रोपी भी है। Energy means all type of energy, pressure energy, kinetic energy, potential energy, कितने जितने भी टाइप के एनर्जी होते हैं वो क्या होता है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी के अंतर्गत आते हैं, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। बट अगर मैं इसकी बात करूं इंटेंसिव प्रॉपर्टी, तो इसमें क्या हो जाएगा, टेम्परेचर, प्रेशर, टेम्परेचर प्रेशर, ये क्या है आपका सब इंटेंसिव प्रॉपर्टी, ये क्या है आपका इंटेंसिव प्रॉपर्टी। तो answer will be is not a property of the system. तो कौन प्रॉपर्टी ऑफ द सिस्टम नहीं है यहाँ पे, स्पेसिफिक वॉल्यूम। हाँ देखिए, अब देखिए यहां पर extensive property, all specific property, all specific property, all specific terms of property, ऐसे इसको डिनोट करता हूं मैं, term, all specific terms of property is always intensive, is always what, intensive, उसको ध्यान रखेंगे। सो, कौन प्रॉपर्टी नहीं है सिस्टम का, heat is a not a property of the system. Temperature है, स्पेसिफिक वॉल्यूम भी प्रॉपर्टी है, प्रेशर भी सिस्टम की प्रॉपर्टी है, और specific volume, temperature and pressure, ये तीनों क्या है आपका इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, ना कि, ना कि एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। तो इसको ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म यहाँ पे हम लोगों ने देखा। Now the next one is isopsephic process. देखिए आइसोप्रिस्टिक प्रोसेस कहने का मतलब क्या होता है, आइसोप्रिस्टिक प्रोसेस मतलब कितने टाइप के हम प्रोसेस देखे हैं। सबसे पहला प्रोसेस की अगर मैं बात करूं तो this process is नाम known as isochoric process. Second one is isobaric process. Third one is isothermal process.
Fourth one is adiabatic, five fifth one polytropic, sixth one isentropic. तो यहाँ पे कुछ प्रोसेसेस हैं जिसको आपको जानना जरूरी है। अगर मैं आइसेंट्रोपिक प्रोसेस की बात करता हूं तो आइसेंट्रोपिक प्रोसेस को मैं क्या बोलता हूं, यहां पे अगर आइसेंट्रोपिक प्रोसेस की बात करूं तो मैं आइसेंट्रोपिक आइसोकोरिक प्रोसेस को क्या बोलता हूं, first of all wall constant volume, इसको मैं क्या बोलता हूं आइसोमेट्रिक, इसको मैं क्या बोलता हूं आइसोमेट्रिक, ओके, और कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है। Isobaric constant pressure, isopiestic process, isothermal, what is isothermal process? Temperature system surrounding का सेम होगा। एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या होता है, हीट का इंटरेक्शन सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में नहीं होता है। पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में क्या होता है, हीट का इंटरेक्शन जो होता है सिस्टम सराउंडिंग के बीच में होगा। आइसेंट्रोपिक प्रोसेस मतलब क्या हो जाएगा, एंट्रोपी कांस्टेंट होगा। पॉलीट्रॉपिक मींस हीट का इंटरेक्शन सिस्टम सराउंडिंग में नहीं होगा। एडियाबेटिक में क्या होगा, हीट का इंटरेक्शन सिस्टम सराउंडिंग में होगा। आइसोथर्मल मतलब क्या हो जाएगा, आइसोथर्मल में सिस्टम और सराउंडिंग के बीच क्या हो जाएगा, टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, मतलब T system is equal to क्या हो जाएगा, टी सराउंडिंग। इसको ध्यान रखेंगे। तो आइसोपिस्टिक प्रोसेस की अगर मैं बात करूं तो टेम्परेचर तो नहीं होगा, वॉल्यूम भी नहीं होगा, एंट्रोपी भी नहीं होगा, तो what will happen, pressure remain constant is the correct answer. Now the next one, in a reversible isothermal process for ideal gas. देखिए, in a reversible isothermal process for ideal gas which one is zero? Change in, मैंने क्या बोला यहाँ पे रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस। अगर आइसोथर्मल प्रोसेस बोल दिया है तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि सिस्टम और सराउंडिंग के बीच का जो टेम्परेचर होता है, सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच का जो टेम्परेचर होगा क्या होगा, वो इक्वल होगा। समझ में आ गया? सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच का टेम्परेचर क्या होगा, इक्वल होगा। तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका जीरो, क्योंकि internal energy is a function of what, temperature. यही पढ़े थे हम लोग। इंटरनल एनर्जी क्या है, टेम्परेचर का फंक्शन होता है, ये हम लोगों ने देखा था। Internal energy is a function of temperature. So ideal gas के लिए, आइडियल गैस क्या होता है, हाँ वन अनदर आइडियल गैस क्या होता है, जो PV is equal to nRT law को फॉलो करता है, is called as ideal gas. तो आइडियल गैस के लिए जीरो क्या होगा, change in internal energy will be zero. Heat transfer तो नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ठीक है। तो A for apple will be the correct answer. Now the next question, work done in free expansion process. अब ये फ्री एक्सपांशन प्रोसेस क्या होता है, इसको ध्यान से देखो। देखिए फ्री एक्सपांशन प्रोसेस में क्या होता है, सपोज ये कंपार्टमेंट है, ये कंपार्टमेंट वन एंड यहां पे एक होल है और सेकंड कंपार्टमेंट इज बी, ये क्लोज्ड है यहां से, ठीक है। पहले कंपार्टमेंट में क्या है, मॉलिक्यूल्स हैं, हैवी अमाउंट ऑफ मॉलिक्यूल्स है, एयर के मॉलिक्यूल्स है। यहां पर क्या है, कंपार्टमेंट ए में क्या है, this is compartment and this is compartment B. ये क्या है, high dense molecule, high dense molecule, high dense molecule. ये क्या है, इवैक्यूएटेड है। ये क्या है, इवैक्यूएटेड। इवैक्यूएटेड मतलब क्या हो जाएगा, यहां पर मास की वैल्यू क्या है, जीरो है। यहां पर मास क्या है हमारा, जीरो। सपोज कंसीडर करो यहां पर मास जीरो है, तो सपोज मैं क्या करता हूं, यहां पे देखिए ये वाला जो पोर्शन है ये उसको मैंने क्या कर दिया, रप्चर कर दिया। ये वाला जो क्वेश्चन था उसको मैंने पोर्शन को क्या कर दिया, मैंने रप्चर कर दिया। तो मेरा जो इसको मैंने क्या कर दिया, जैसे ही रप्चर किया तो यहां पर मैं क्या देखता हूं कि जो हीट का इंटरेक्शन होगा यहां पर होगा, ये देखिए ऐसे फ्लो जो भी है एनर्जी का इंटरेक्शन ऐसे होगा। अब यहां पे क्या है, इवैक्यूएटेड है ये जगह। इवैक्यूएटेड कहने का मतलब क्या है, zero mass. Evacuated means what, zero mass. तो क्या जब ट्रांसफर होगा यहां से यहां एनर्जी का, तो ये तो कोई फोर्स ऑफर्ड ही नहीं करेगा, फोर्स ऑफर्ड ही नहीं करेगा, means movement without restriction. Molecules का मूवमेंट जो होता है विदाउट रिस्ट्रिक्शन is called क्या होता है हमारा free expansion process, without restriction, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जब यहां पर कोई रिस्ट्रिक्शन ही नहीं है तो क्या फ्री एक्सपांशन वर्क में कुछ वर्क डन होगा? नहीं होगा, फ्रीली एक्सपांड कर रहा है। तो यहां पर हम क्या देखते हैं, फ्री एक्सपांशन प्रोसेस में वर्क डन विल भी क्या होगा, जीरो। ठीक है, तो आज हम इतना ही देखते हैं। ये इस टाइप के क्वेश्चंस है जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्पफुल मिलेंगे और आपको जो है कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। आपने देखा कि एक ही स्लाइड में हम कितने सारे कॉन्सेप्ट को क्या करते हैं, क्लियर करते हैं। तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे, थर्मल पोर्शन से चालू करेंगे और जो है हम धीरे-धीरे जो है टेक्निकल, अ, के जो भी सब्जेक्ट हैं उससे रिलेटेड क्या है क्वेश्चंस यहाँ पर आपको RRB JE के लेवल के क्वेश्चन जो एग्जाम में आने ही वाले हैं, डायरेक्ट मैंने बताया था हाईजैक होने वाले हैं क्वेश्चन, तो वो क्वेश्चन हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, देखिए एक चीज और, GATE ACADEMY ने कोर्स लॉन्च किया है, आपको पता है, CBT one plus CBT two, ये जो कोर्स है ये एकदम affordable price seven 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 with high quality के साथ। सीबीटी वन का अगर आपको लेना है तो ये क्या है 499, इसको ध्यान रखोगे 499 में ये आपके पास क्या है अवेलेबल है। तो आप कोई भी कोर्स अवेल कर सकते हैं अपना प्रिपरेशन को बेहतर बनाने के लिए। तो, तो आज के क्लास के लिए इतना ही करते हैं। Thank you very much, wish you all the very best.